Hello everyone, welcome to back my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में बहुत ही बेहतर तरीके से आपको सिखाने वाले हैं the life in a village, गांव का जो लाइफ है वो कैसा होता है, तो आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं। जितने भी भाई बहन इस गांव से बिलोंग करते हैं उसे तो गांव के बारे में अच्छे तरीके से पता होगा, बट जो भी भाई बहन टाउन वगैरह से बिलोंग करते हैं उसे थोड़ा सा गांव के लाइफ के बारे में पता नहीं होता है, तो थोड़ा सा रियल फील नहीं कर पाते हैं। बट अगर हम बात करें दोस्तों, जो गांव से बिलोंग करते हैं भाई बहन, उसे बहुत ही अच्छे तरीके से पता होता है। क्या पता होता है कि जो गांव का लाइफ कितना मस्त होता है, कितना शांत होता है, कितना आनंददायक होता है, ये हम जानते हैं, चूँकि हम भी एक गांव से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में शुरू करने वाले हैं the life in a village, गांव का जो लाइफ है वो कैसा होता है। There are many joy joy of living in a village like fresh air, pure food, all round peace, peace and beauty. कहता है कि देयर आर मेनी जॉय, मतलब यहाँ पे अनेक खुशियाँ, अनेक खुशी of living in a village, गांव में अनेक खुशियाँ रहती है। अगर हम बात करें तो लाइक दिस, इस प्रकार से, जैसे फ्रेश एयर, शुद्ध हवा, प्योर फूड, शुद्ध भोजन, ऑल राउंड पीस, और चारों ओर जो पीस होती है, शांति होती है, एंड ब्यूटी, जो सुंदरता खिलती है गांव में, पेड़ पौधे, जंगल, पहाड़, नदियाँ, पर्वतें, इसकी तो सुंदरता गजब की है होती है। तो बात करते हैं सुंदरता के बारे में। तो दोस्तों गांव में क्या-क्या आपको मिलता है, बहुत अच्छी चीज़ें और बहुत अच्छा रहता है, वो फ्रेश एयर मिलने वाला है। टाउन में इतना ट्रैफिक रहता है, इतना, इतने सारे गाड़ियाँ चलती है कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है, पोल्यूशन अधिक फैलता है, धुएं फैक्ट्री अधिक, बहुत सारे फैक्ट्रियाँ निकलते हैं, धुएं, मतलब फैक्ट्री से धुएं वगैरह निकलते हैं, गाड़ी का पोल्यूशन है, साउंड पोल्यूशन है, तरह तरह का पोल्यूशन है। लेकिन दोस्तों अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं, इतना शांत माहौल होता है, इतना मस्त होता है, ज़बरदस्त लाजवाब तरीके से दोस्तों, तो आप गांव का आनंद कुछ अलग तरीके से ले सकते हैं। जैसे कि फ्रेश एयर, प्योर फूड, शुद्ध भोजन, जैसे कि आप खुद खेती करके खुद भोजन, खुद फसल को उगाते हो और अगर खाते हो तो उसका जो आनंद और टेस्टी जो है वो गजब है, शहरों में ढूंढने पर नहीं मिलता है। ऑल राउंड पीस, अगर हम बात करें तो ऑल राउंड चारों ओर, चारों ओर पीस मतलब शांति ही शांति का माहौल होता है, एंड ब्यूटी सुंदरता तो भैया बहुत ही खिल जाती है। नेक्स्ट बात करें the village, the village are calm, जो विलेज होते हैं, विलेजर्स होते हैं या विलेज जो गांव होते हैं, ये बहुत ही शांत होता है, शांत। क्योंकि काम का मतलब शांत और पीस का मतलब शांति, ये दोनों में डिफरेंट है दोस्तों, तो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं करना है। पीस मतलब शांति और काम का मतलब होता है शांत, ठीक है।
तो गांव कैसा होता है, जो विलेज होते हैं वो शांत होते हैं, शांत होते हैं। कहता है they are not over crowded, they are not over crowded. जो अगर हम बात करें तो वहाँ पर ओवर क्राउडेड मतलब अधिक भीड़ भाड़ नहीं होता है। अब अधिक भीड़ भाड़ क्यों नहीं होता है भैया, गांव में ना भीड़ भाड़ बहुत ही कम मिलेगा देखने के, देखने के लिए। जैसे कि अगर टाउन है तो भैया ये रोड है, इसके चारों ओर चारों घर ही घर, बिल्डिंग ही बिल्डिंग, महल ही महल नजर आएगा, मतलब हवा भी नहीं आने देगा। हवा जो होते हैं बड़े बड़े बिल्डिंग रोक लेती है, ठीक है। और रास्ते में ट्रैफिक तो गजब का होता है जाम। जैसे कि अगर आप जा रहे हैं शाम को, अगर गलती से निकल गए तो उस रास्ते से, उस रास्ते से आप कितना एक किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा ये आप खुद तय नहीं कर सकते हो, वो ट्रैफिक तय करेगा। जैसे हम बात करें पटना का, दोस्तों पटना में इतना भीड़ भाड़ एरिया रहता है। जब हम पटना में रहते थे तो शाम को जैसे ही पाँच या छः बजता था, सभी लड़के और सभी एजेंट जब, अ, मतलब रोड पर निकलते थे, गलियों पे निकलते थे, तो पैर रखने का जगह नहीं मिलता था, इतना ट्रैफिक जाम होता था, ठीक है। तो वहाँ पे बिल्कुल शांत माहौल नहीं मिलता है, बहुत सारे गाड़ियाँ चलती है, आवाज़ निकलते रहता है, धुआं निकलता है, है ना, हर तरह का साउंड है, धुआं है, ये तरह तरह के भीड़ भाड़ हैं, आपको शांति नहीं मिलेगा, शांति माहौल नहीं मिलेगा। लेकिन वहीं गांव की बात करें तो भैया गांव के जो हर गली में, हर रास्ता में आपको शांति शांति मिलेगा, कोई ट्रैफिक नहीं है। जब भी जाओ, शाम सुबह रात दिन, कभी भी आपको रास्ता खाली खाली मिलेगा, ठीक है। ट्रैफिक नहीं रहता है, भीड़ भाड़ नहीं रहता है, आवाज़ नहीं रहता है, साउंड किसी तरह का कोई पोल्यूशन नहीं रहता है। कहता है the villagers life is care free. जो विलेजर्स होते हैं, जो गांव के लोग होते हैं, है ना, उसका जो लाइफ होता है ना वो ज़बरदस्त होता है, केयर फ्री होता है, मतलब चिंता मुक्त होता है दोस्तों, चिंता मुक्त लाइफ होता है, कोई चिंता नहीं है। रास्ते में आंख बंद करके भी चलो तो गाड़ी से टकराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब आप चिंता मुक्त चल रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर, अगर आप, अगर आप टाउन पे हो तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको लाइफ का ख्याल रखना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे अपना लाइफ का केयर फ्री रहिए, चिंता मुक्त रहिए, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक वगैरह कोई दिक्कत नहीं है, शांत माहौल होता है। बात है कि there is fresh air all round, कि यहाँ का जो हवा की बात करें तो फ्रेश एयर होता है ऑल राउंड, मतलब चारों ओर, चारों ओर कहीं भी जाइए हर जगह फील्ड तो आपको काफ़ी मिलेगा, खाली स्थान देखने के लिए, घूमने के लिए जंगल भी मिलेगा, खेत भी मिलेंगे, नदियाँ भी मिलेगी, घर भी मिलेगा और अलग-अलग थोड़ा सा दूरी में प्लेस भी मिलेगा आपको फ्रेश एयर आने के लिए। तो चारों ओर कहीं भी चला जाओ आपको फ्रेश एयर मिल जाता है। The fields present a very beautiful scene. अगर हम बात करें द फील्ड्स जो खेत होते हैं Present a very beautiful scene, वो बहुत ही क्या होता है, सुंदर होता है, बहुत ही सुंदर सीन देखने को मिलता है। The food is pure and simple, जो भोजन होते हैं, गांव का जो भोजन होता है वो ज़बरदस्त होता है, बहुत ही प्योर होता है, शुद्ध होता है और सिंपल होता है, मतलब सादा होता है। कोई मतलब जैसे कि chowmein, chicken chilli, burger, pizza है ना, या इडली डोसा, ये तरह तरह के जो होते हैं ना, मतलब जंक फूड वगैरह बहुत कम ही खाते हैं गांव के लोग, ठीक है। हाँ, लेकिन शहर में ऐसा ज़्यादा चलता है। हाँ, गांव में क्या है, सिंपल सा भोजन है भैया, मतलब दाल भात सब्जी रोटी भुजिया चोखा अचार पापड़, ये सब सिंपल सा भोजन चलता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करें कि but it is very good for health, अगर हम शुद्ध भोजन खाते हैं, शुद्ध हवा लेते हैं, तो भैया ये हमारे लाइफ के लिए, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, बहुत ही शुद्ध माना जाता है और अच्छा होता है, ठीक है। नेक्स्ट कहता है कि there is no noise in the village, मतलब विलेज में क्या नहीं होता है, देयर इज नो नॉइज मतलब गांव में जो नॉइजेज नहीं होते हैं, शोरगुल, हल्ला मो हल्ला वगैरह, ये बहुत ही कम होता है, मतलब ना के बराबर होता है। कोई दुर्घटना घटती तो होता है, वो अलग बात है, लेकिन गाड़ियों के कारण जो हो हल्ला, ये सब तरह तरह के जो होते हैं वो शोरगुल नहीं होते हैं। जैसे अगर आप टाउन में हैं तो फैक्ट्री का जो मशीन है कि चल रही है उसका आवाज़ आ रहा है, गाड़ियाँ चल रही है उसका आवाज़ आ रहा है, एरोप्लेन उड़ के जा रहा है उसका आवाज़ आ रहा है, हेलीकॉप्टर उड़ रहा है उसका आवाज़ आ रहा है, ट्रेन चल रही है उसका आवाज़ आ रहा है। बट आप एक गांव से बिलोंग करते हो तो ये सब सारी सुविधाएं नहीं होती है, ना एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, ना रेलगाड़ियाँ, ना बस, ये ट्रैफिक, ये तरह तरह की चीज़ों से आप वंचित होते हैं, बच जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। कहता है there is no traffic here, यहाँ पर कोई ट्रैफिक नहीं होता है। सो वन कैन वॉक, कोई व्यक्ति चल सकता है, टहल सकता है, है ना, लीजरली, ठीक है, लीजरली in a village, मतलब आराम से, कोई दिक्कत नहीं, ये आराम से चल रहा है, चल रहा है, कोई उसे दिक्कत होने वाला नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करें और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हो फेसबुक में तो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाके लिंक पे क्लिक कीजिए और फेसबुक में हमें फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम में फॉलो कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।